सब्सक्राइब करें हमारी योट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकम डबाना ना भूले चांद में अम्रत जब होता है तो वह बरसाता है इसलिए हमारी जड़ी बूटियों को रात्री के समय ही अम्रत अर्थात ओशधी को ताकत बल कव मिलता है इस चांद से ही मिलता है तो ओशधीयों में शक्ति भरने की का काम अम्रत भरने का काम चंद्रमा करते हैं तो खीर बना के रखने का भाव यह है कि उस खीर में पॉजिटिव एनरजी बहुत होती है जैसे धूप में खड़े होने से हमारे शरीर को क्या मिलता है जोर से बोलो बिटामिन डी बिटामिन डी हमारे शरीर को कहां से मिलता है सूर्य भगवान से जब भी कोई नया बच्चा पैदा हो तो उसे सुवह शाम की दस-दस मिनिट की धूप दिखाना चाहिए ऐसा डॉक्टर कहते हैं नहीं दिखाने से वह बच्चा बीमार हो जाता है है ना डॉक्टर भी कहते न धूप दिखाओ क्यों दिखाना चीए सुवह साम की धूप क्योंकि धूप में विटामिन डी होता है और वह विटामिन डी हमारे शरीर को बहुत लाव देता है ये समझ लो की विटामिन डी शरीर के लिए अम्रत होता है उसी प्रकार यदि शूरी के ताप से, शूरी के प्रकास से, यदि विटामिन D मिलता है, तो पूर्णी मा के चांद से भी हमारे शरीर को कह सकते हैं, अम्रत मिलता है, अम्रत मिलता है इसलिए इस चांद का खूब लाव उठाना चाहिए जितनी जादा देर हो सके इस चांद का दर्सन करना चाहिए